Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट के बारे में, क्या कुछ एक्शन चल रहे हैं Bitcoin के, इथीरियम के, बाकी सब कॉइन्स के। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और क्रिप्टो मार्केट की अगर बात कर लें तो अभी आप Bitcoin की सिचुएशन देखोगे 19,330 रुपीस मतलब डॉलर्स पे जो है यहाँ पे प्राइस आ चुके हैं Bitcoin के। 932 बिलियन डॉलर का पूरा क्रिप्टो मार्केट कैप है। और अगर आप यहाँ पे Bitcoin के लेवल देखोगे 18,200-300 जो है यहाँ पे हिट करके Bitcoin ने फिर से यहाँ पे पलटी मारी है और ये जो है ऊपर की तरफ 19,639 का हाई लगा दिया। तो मार्केट किस तरह से पलटी मार रहा है ये चीज़ भी आप देख सकते हो। 18,300 से 19,600-700 तक का Bitcoin ने हाई लगा दिया उसी टाइम फटाफट, ठीक है। और 19,330 पे जो है अभी इसके प्राइस चल रहे हैं Bitcoin के, ठीक है। अब आपको पता है कि कल है 21 सितंबर और कल का दिन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल ही कहीं ना कहीं वॉलेटिलिटी मार्केट में आएगी और कल का दिन किस डिपेंड करता है कितना इंटरेस्ट रेट यहाँ पे हाइक होता है। अगर जो पॉसिबल सिनेरियोज हैं 75 बेसिस पॉइंट होता है तो पंप एंड डंप वाली सिचुएशन रहेगी, मार्केट फिर भी वॉलेटाइल होगा। लेकिन अगर 100 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट को हाइक किया जाता है तो फिर यहाँ पे मार्केट और भी ज़्यादा डंप हो सकता है, ठीक है। वो सिनेरियोज अगर हुए तो मार्केट के लिए अच्छा नहीं होगा। अब वो 100 बेसिस पॉइंट बढ़ाते हैं या नहीं बढ़ाते हैं ये कल ही देखने को मिलेगा। हर बार पॉसिबिलिटीज़ यही है कि 75 बेसिस पॉइंट तक जो है बढ़ सकता है, ठीक है। तो अगर ज़्यादा बढ़ गया तो मार्केट और भी नीचे आएगा, ये चीज़ आप क्लियर समझ लो। अभी Bitcoin आप देखो 19,300 है, इथीरियम 1350 डॉलर पे चल रहा है। जो इथीरियम Bitcoin के 2-3% उठने पे इथीरियम 5-6% 7% उठ जाता था, आज वो इथीरियम बिल्कुल भी नहीं उठ पा रहा। आज इथीरियम में ज़्यादा मूव नहीं आ रहे हैं, ज़्यादा मूवमेंट नहीं हो रहे हैं। BNB coin 268 dollar पे चल रहा है। इसके अलावा XRP Ripple 0.37, Cardano 0.44। Cardano का वैसे हार्ड फोक है लेकिन कार्डानो में भी ज़्यादा कोई बड़े मूव नहीं आ रहे हैं। लेकिन हाँ, XRP ripple अगर आप देखोगे कॉन्स्टेंटली यहाँ पे जो है इंक्रीज़ हो रहे हैं प्राइस, ठीक है, इंक्रीज़ हो रहे हैं, अच्छी बात है। लेकिन अभी भी XRP ripple बहुत नीचे चल रहा है, ठीक है। और एक जो इशू चल रहा है लॉ सूट वाला आपको पता ही है। और इसके अलावा अगर हम बाकी कॉइन्स की बात कर लें, Solana, Dogecoin, Polkadot भी 6.3 डॉलर पे आ चुकी है। Polygon 0.75, Shiba Inu 0.4 टाइम 01089। तो मार्केट के लेवल्स थोड़े से यहाँ पे Bitcoin के साथ साथ उठते हुए दिख रहे हैं। 2 से 3% बाकी सब कॉइन्स भी उठ गए हैं जितना Bitcoin उठा है, ठीक है। तो अगर हम shiba inu की बात कर लें तो यहाँ पे zero point four time zero ten eighty eight की जो सीरीज़ है वो चल रही है shiba inu की।
ये प्राइस एक्शन चल रहे हैं। सत्रह लाख अस्सी हज़ार लोगों की नज़र में ऑलरेडी shiba inu है, 1.6% ग्रीन में है, 0.4 टाइम 0 10 58 के लेवल हैं और 0.4 टाइम 0 11 07 यहाँ पे हाई है shiba inu का। अगर हम बात कर लें यहाँ पे चार्ट की तो बस 1050 से लेके 11 तक के हाई लगा रखे हैं। और ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा ट्रेड नहीं हो रहा है। 5.9 बिलियन डॉलर मार्केट कैप ज़रूर हो गया shiba inu का। ये कुछ करंट एक्शन है क्रिप्टो मार्केट का और अगले 24 से लेके 48 आवर बहुत इंपॉर्टेंट है, जब तक जो एफ ओ एम सी की जो इन्फ्लेशन, जो इंटरेस्ट रेट हाइक होने वाले हैं उसका नंबर निकल के नहीं आता, कितना इंटरेस्ट रेट हाइक होता है तो उसका आपको वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही कोई डिसीजन लीजिएगा मार्केट के अंदर, ठीक है। अभी थोड़ा सा वेट कीजिए। शुरुआत करेंगे बिटगर्ट से। बिटगर्ट की तरफ से एक अपडेट है, download BitKeep and win reward be rise. तो यहाँ पे बिटकीप वॉलेट ने ऑलरेडी सपोर्ट ऐड किया हुआ है बिट गर्ट का, काफ़ी टाइम हो चुका है। और BitKeep and Bitgert B rise carnival week is coming. आठ हज़ार डॉलर के जो हैं बिटगर्ट बी राइज वो मिलेंगे एक हज़ार यूज़र्स को। जी हाँ, एक तरह से गिव अवे है। और टाइमिंग अगर आप देखोगे 19 सितंबर से लेके 25 सितंबर है, तो आप भी इस मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं। आठ हज़ार डॉलर के जो बिटगर्ट हैं वो आपको यहाँ पे मिल सकते हैं, ठीक है। 1000 यूज़र्स के लिए हैं और कहीं ना कहीं एक तरह से जो गिव अवे है वो यहाँ पे किया जा रहा है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो न्यू रिकॉर्ड और 9 lakh addresses now hodl over one bitcoin. एक नया हाई बन चुका है, एक नया रिकॉर्ड बन चुका है और 9 लाख ऐसे वॉलेट्स हैं, 9 लाख ऐसे होल्डर्स हैं, 9 लाख ऐसे एड्रेसेस हैं जिनके वॉलेट के अंदर ना, जिनके पास एक Bitcoin तो है ही और वो होल्ड किया हुआ है। तो एक Bitcoin वाले जो वॉलेट्स हैं, जो एड्रेसेस हैं, उनका नंबर 9 लाख तक पहुंच गया है। मैं यहाँ पे 10 या 100 Bitcoin वाले वॉलेट की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ एक Bitcoin की बात कर रहा हूँ जिनके वॉलेट में एटलीस्ट एक Bitcoin तो है ही है। और अगर आप ये चार्ट देखोगे एक Bitcoin वाला, ये जो चार्ट देखोगे नीचे से यहाँ से उठ उठ के सीधा ऊपर हाई, और ये हाई लग चुका है, 9 लाख का पहुँच चुका है नंबर। और ये डेटा आप देखोगे तो काफ़ी मज़ेदार डेटा है। 2010 से लेके यहाँ पे धीरे धीरे ग्राफ जो है ऊपर की तरफ 2016 में यहाँ पे हाई लगाया, फिर 2018 में, फिर 2020, 21 और 2022 में Bitcoin जब डिप में आया तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने Bitcoin को परचेज किया है डिप में। तो लास्ट 24 आवर में कितने shiba inu बर्न हुए हैं अगर वो डेटा देख लें हम तो यहाँ पे 8 मिलियन टोकन ही बर्न हो पाए हैं। इतनी सप्लाई निकल पाई है लास्ट 24 आवर के अंदर। 10 मिलियन से भी जो है टोकन्स कम बर्न हुए हैं और कहीं ना कहीं कम बर्निंग की वजह से जो है यहाँ पे बर्न रेट भी नेगेटिव में चल रहा है, क्योंकि कल जो थी बर्निंग वो ज़्यादा थी, आज कम है, इसीलिए जो है नेगेटिव में आ चुका है बर्न रेट। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है चिलीज को लेके, और चिलीज की अभी हमने रिसेंटली बात की थी और is holding Chiliz essential for investor to beat the bear market. अगर आप देखोगे पिछले कुछ टाइम से चिलीज की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी चल रही है और अभी ये करंटली कल भी अगर आप देखोगे नाइनटीन ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड जो है ये आ गया, फिर से सत्रह अठारह पे चल रहा था। और C H Z was the only token that saw significantly positive in the last seven days. तो यही एक ऐसा कॉइन है जो पिछले सात दिन के अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है और आगे भी पॉजिटिव रह सकता है। क्यों? क्योंकि जो हमने आपके साथ शेयर किया है चिलीज़ के बारे में, अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो वीडियो चेकआउट ज़रूर कर लेना, मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो बिल्कुल अगर आप अभी भी देखोगे नाइन परसेंट ये ग्रीन में चल रहा है और नाइनटीन पॉइंट सेवेंटी थ्री मतलब बीस रुपये के करीब और बीस का हाई लगा के आया ये ट्वेंटी रुपी फिफ्टी पैसे तक यहाँ पे जो है प्राइस इसके गए हैं। और दो बार अगर आप देखोगे, ठीक है, दो डबल टॉप यहाँ पे आप देख सकते हो। और प्राइस नीचे के अगर नंबर देखोगे तो लगातार प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं। पिछले साठ दिन के अंदर एक सौ चौबीस परसेंट ये उछल चुका है कॉइन और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस चिलीज की हमको लगातार देखने को मिल रही है। नेक्स्ट अपडेट है रिच डैड पुअर डैड के जो ऑथर हैं, list seven reason to buy bitcoin. तो पिछले कुछ टाइम से जो रॉबर्ट कियोसाकी हैं, रिच डैड पुअर डैड के ऑथर, वो काफ़ी टाइम से कह रहे हैं कि Bitcoin को ये टाइम है बाय करने का। और रीज़न क्या है बाय करने का, आपको पता है यूएस की इकॉनमी का क्या कुछ हो रहा है। यूएस की जीडीपी स्टैंड अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो जीडीपी है twenty four point eight trillion dollar की है, leaving the country's debt to GDP ratio at one thirty seven percent. एक तो ये जो इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहे हैं और एक जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, ठीक है, ये कुछ ऐसे रीजंस हैं। तो इंटरेस्ट रेट को लेके यहाँ पे बात की है रॉबर्ट कियोसाकी ने, ठीक है। इसके अलावा इन्फ्लेशन तो बढ़ ही रहा है, इन्फ्लेशन के अलावा रिसेशन की भी जो आहट है वो यहाँ पे दिख रही है। तो इन्फ्लेशन एंड रिसेशन ये सारी चीज़ें क्या हो रही हैं, ऊपर से इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहे हैं, डिफ्लेशन का यहाँ पे खतरा जो है ऑलरेडी elon musk भी बता चुके हैं। तो सारी चीज़ों से कैसे बच पाओगे आप? बचने का तरीका यही है कि यही सही टाइम है Bitcoin cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करने का, यही चीज़ कह रहे हैं रॉबर्ट कियोसाकी। नेक्स्ट अपडेट है बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से। Bank of America market strategy से summer rally is over as crypto and stock slide ahead of Fed rate hike this week. तो बैंक ऑफ अमेरिका ने भी यहाँ पे कुछ कहा है और डिजिटल करेंसी मार्केट्स, चाहे आप जितनी भी मार्केट देख लो, स्टॉक मार्केट देख लो यूएस का, सब यहाँ पे जो है डाउन चल रहे हैं पिछले कुछ दिन से, जब से सीपीआई डेटा आया तब से। और ये प्रेशर अभी तक बना हुआ है और ये प्रेशर तब तक बना रहेगा जब तक इंटरेस्ट रेट हाइक नहीं हो जाते, कितने होते हैं उसके बाद मार्केट का क्या कुछ रहता है, ठीक है, ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं।
उसके बाद ही हमको कुछ मार्केट में अच्छा होता हुआ दिख सकता है, लेकिन वेट करना पड़ेगा कल के दिन का, कल क्या होता है। नेक्स्ट अपडेट है Bitcoin is heading to fourteen thousand dollar और यहाँ पे जो है एक यहाँ पे फिर से जो एनालिस्ट निकोलस उन्होंने कहा है कि Bitcoin का जो ये क्रैश हुआ है अभी रिसेंटली वो कहीं ना कहीं Bitcoin को धकेल सकता है फोर्टीन थाउजेंड डॉलर तक नीचे लेके आ सकता है। ठीक है, एक ऐसी टेरिटरी के अंदर Bitcoin आ सकता है आने वाले टाइम में। अब ये चीज़ पॉसिबल होगी या नहीं होगी ये चीज़ टाइम बताएगी, कल ही पता चल जाएगा मार्केट किस तरह से चलने वाला है आगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है ए एन के आर की तरफ से। A N K R partner with Polygon to enhance the web three point O building experience for super net developers. तो वेब थ्री का जो यहाँ पे बिल्ड करने की तैयारी जो चल रही है और ए एन के आर की जो पार्टनरशिप हुई है वो पॉलीगॉन मैटिक पॉलीगॉन के साथ हुई है। तो एक अच्छी पार्टनरशिप होती हुई ए एन के आर की वेब थ्री पॉइंट ओ को लेके। लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वो है कॉइन बेस की तरफ से। कॉइन बेस के ऊपर जब भी किसी कॉइन की लिस्टिंग होती है तो काफ़ी अच्छी हलचल उस कॉइन में दिखती है और कॉइन बेस यहाँ पे सपोर्ट ऐड करने वाला है। अगर देखो Coinbase will add support for Injective I N G और Pundix, P U N D I X भी आप इसको बोल सकते हैं, pundix और एक्समॉन यहाँ पे जो है, यहाँ पे तीनों का support on Ethereum network E R C twenty token. Do not send this asset over the network और your funds may be lost. Other network के ऊपर आपको फंड्स ट्रांसफर नहीं करना है क्योंकि E R C twenty tokens हैं। तो बिल्कुल अगर आप देखोगे Coinbase and Coinbase exchange in the region where trading is supported and trading will be begin on nine A M twenty September if liquidity conditions are met. तो यहाँ पे ट्रेडिंग भी शुरू हो जाएगी इन सभी कॉइन्स की। pundix की बात कर लें तो पिछले कुछ दिनों में ये अच्छा परफॉर्म कर रहा था, तो बिल्कुल पिछले कुछ दिनों से और अभी भी ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। 27% ये ग्रीन में चल रहा है। अगर आप देखोगे 47 रुपीज़ का चल रहा है, 0.59 डॉलर इसका प्राइस है। लास्ट 24 आवर में अड़तीस रुपये से लेके सीधा सीधा 47 तक इसका प्राइस गया है। अगर हम सेवन डे का चार्ट देख लें यहाँ पे इसका, तो 60 तक इसके प्राइस थे, 40 तक आए हैं। वन मंथ का चार्ट देखोगे तो 55 तक, थ्री मंथ का चार्ट देख लें तो 70-80 रुपये के करीब इसका प्राइस था, वहाँ से ड्रॉप हुआ है, मार्केट क्रैश हुआ तो, लेकिन नीचे के नंबर शानदार दिख रहे हैं, तो थोड़ा इस पर भी नज़र रखें। नई लिस्टिंग हो गई है, ट्रेडिंग भी शुरू हो जाएगी, तो ये और भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। बाकी और जो कॉइन्स हैं वो भी। यही कुछ cryptocurrency news and updates थी। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ होंगे। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। लाइक में कंजूसी मत कीजिएगा, ठीक है, और कमेंट भी कीजिएगा कि क्या कुछ नेक्स्ट वीडियो आप चाहते हैं, किस टॉपिक के ऊपर, किस कॉइन के ऊपर। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।